Hello friends, good morning and स्वागत है आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, आज है एक मार्च और आज से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट्स के साथ, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आने वाले टाइम्स में जो भी एग्जाम होने वाले हैं, आज से ही आप अपने टारगेट को सेट करें, क्योंकि यदि आज से ही अपने टारगेट को सेट करेंगे, एक से डेढ़ महीने के बाद जो भी एग्जाम होंगे उसमें आप हंड्रेड परसेंट सफल होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट्स के साथ। तो फ्रेंड्स, जब भी पढ़ाई करने बैठें ये सोचें कि आखिरी बार पढ़ रहा हूँ, कल मेरा एग्जाम है। यकीनन इस सोच के साथ की गई तैयारी एक अलग लेवल की होगी और आप बड़े से बड़े एग्जाम को आसानी से पास कर लेंगे। फ्रेंड्स, विश्वास करिए, एक कोर्स इतना इंस्पायरेशनल है कि आपको अपने लक्ष्य को पाने के लिए मजबूर कर देगा। तो फ्रेंड्स, इस मोटिवेशनल कोर्स के साथ ही आज से अपने टारगेट को सेट करें और एक अपने टारगेट को नया आयाम दें और आज से पढ़ाई में लग जाएं। तो फ्रेंड्स, इसी मोटिवेशनल कोर्स के साथ स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। और आज यहाँ पर हमने लिया है स्टैटिक जीके का सेट नंबर फाइव, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आने वाले टाइम्स में जो भी सहायक बोरिंग टेक्नीशियन का एग्जाम होने वाला है इसमें हंड्रेड परसेंट यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आज का पहला प्रश्न है कि उन्नीस सौ बाईस में गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित करने के मुख्य कारण क्या थे? तो उन्नीस सौ बाईस में गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित करने के मुख्य कारण क्या थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Uttar Pradesh में चौरी चौरा पुलिस स्टेशन में उग्र भीड़ द्वारा जो है उसमें आग लगने के कारण जो है यह आंदोलन स्थगित कर दिया गया था। तो यहाँ से एक्स्ट्रा पॉइंट पॉइंट को समझते हैं जो कि यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है कि चौरी चौरा कांड जो है इसमें क्या हुआ था कि बाईस पुलिसकर्मी जो है मार दिए गए थे आग जलने के कारण, ठीक है। और असहयोग आंदोलन के दौरान जो है उग्र आंदोलनकारियों ने गोरखपुर जिले के चौरी चौरा पुलिस थाना में उसको घेर कर आग लगा दिया था, ठीक है। और उन्नीस सौ बाईस में महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित करने के कारण उत्तर प्रदेश में चौरी चौरा पुलिस स्टेशन में उग्र भीड़ द्वारा आग लगा दी गई थी। और सबसे दूसरा पॉइंट बनता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि चौरी चौरा हत्याकांड कब घटित हुआ था? तो चौरी चौरा हत्याकांड जो है पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को घटित हुआ था। कब हुआ था? पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। इस डेट को याद रखिएगा क्योंकि बार बार ये रिपीट होता है। दूसरा पॉइंट बनता है यहाँ से कि गांधी जी द्वारा जो है असहयोग आंदोलन कब वापस लिया गया था? तो गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन जो है बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को असहयोग आंदोलन वापस लिया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट दोनों पॉइंट्स। पहला पॉइंट हमने बताया कि चौरी चौरा हत्याकांड कब हुआ था, तो पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। नेक्स्ट पॉइंट है कि गांधी जी द्वारा जो है असहयोग आंदोलन कब वापस लिया गया था, बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को।
फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि भारत में कितने संगठन संयुक्त राष्ट्र के अंग हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर 26, यानी भारत के 26 संगठन ऐसे हैं जो कि संयुक्त राष्ट्र के अंग हैं। यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट को समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट है कि संयुक्त राष्ट्र की बात आई है तो सबसे पहले देख लेते हैं संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी। तो संयुक्त राष्ट्र की स्थापना जो है 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी। और यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि संयुक्त राष्ट्र का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो जाहिर सी बात है संयुक्त राष्ट्र की जब स्थापना दिवस 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था तो स्थापना भी इसी तिथि को मनाई जाती है। तो 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र स्थापना दिवस मनाया जाता है। एक नाम इनके साथ जुड़ा हुआ है जो कि काफ़ी बार पूछता है कि संयुक्त राष्ट्र का नामकरण जो है किसके द्वारा किया गया था? तो संयुक्त राष्ट्र का नामकरण जो है फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? फ्रैंकलिन रूजवेल्ट के द्वारा किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि भारत के चित्रण नाभिकीय शक्ति कार्यक्रम की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, doctor Homi Bhabha के द्वारा। राइट आंसर हो जाएगा option number A, doctor Homi Bhabha के द्वारा। यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको यहाँ पर नोट कर लीजिएगा। सबसे पहला पॉइंट है कि परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना 10 अगस्त 1948 को हुई थी। 10 अगस्त 1948 को। नेक्स्ट पॉइंट बनता है कि परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। देखिए दोनों क्वेश्चन में काफ़ी डिफरेंट है और काफ़ी बार रिपीट होता है कि सबसे पहले क्वेश्चन है कि परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब हुई, तो 10 अगस्त 1948 को। नेक्स्ट पॉइंट है कि परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब हुई, तो उन्नीस सौ चौवन में। और जब बात आई यहाँ पर परमाणु ऊर्जा के साथ जुड़ा हुआ है तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का नाम भी काफ़ी फेमस जो कि यहाँ इससे जुड़ता है। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को भारत का मिसाइल मैन कहा जाता है। तो कई बार प्रश्न बन, बना है कि भारत का मिसाइल मैन किसे कहा जाता है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को कहा जाता है। अब चलते हैं अगले पॉइंट पे। अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन को लिखे अपने पत्र में कितनी मांगे थी जिनमें से कुछ को गांधी इरविन समझौता के रूप में स्वीकार किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी गांधी इरविन समझौता के दौरान जो है ग्यारह मांगे स्वीकार की गई थी। देखिए आपसे मांगे नहीं पूछेगा, केवल यहाँ से आप इस पॉइंट को याद रखिएगा कि कितनी मांगे स्वीकार की गई थी, ग्यारह मांगे स्वीकार की गई थी। और इसका यहाँ से एक पॉइंट और बनता है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था, तो गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ था। ठीक है, 5 मार्च 1931 को हुआ था। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि world book and copyright day कब मनाया जाता है? World book and copyright day जो है कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 23 अप्रैल को मनाया जाता है। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, यूपी ट्रिपल एस सी में काफ़ी बार रिपीट हुआ है। तो यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट जो डे है, इंपॉर्टेंट डे को हम कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहला है 23 जनवरी को जो मनाया जाता है, 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के उपलक्ष्य में पराक्रम दिवस मनाया जाता है। और चौबीस, चौबीस अप्रैल को क्या, चौबीस जनवरी को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। और 11 मई को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। तो इन सब पॉइंट को आप याद रखिएगा, 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि 1920 से 1922 में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व जो है किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Mahatma Gandhi. यानी 1920 से 1922 में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए, सबसे पहले जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी थे। तो सबसे पहला अधिवेशन कब हुआ था? अट्ठारह सौ सत्तासी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था पूछता है कई बार, कई बार पूछा है कि कहाँ पर हुआ था पहला अधिवेशन, तो यह मद्रास में हुआ था। कहाँ हुआ था? मद्रास में। इसको याद, याद करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Vikram Sarabhai को। विक्रम साराभाई को भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक कहा जाता है। और एक क्वेश्चन और बनता है कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? तो यह जो है तिरुवनंतपुरम में है। कहाँ पे है? तिरुवनंतपुरम में है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि भारत ने अपने पहले परमाणु बम का परीक्षण कब किया था? तो भारत ने अपने पहले परमाणु बम का परीक्षण कब किया था? तो 1974 में किया था, यानी 1974 में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए, भारत ने सबसे पहले परमाणु परीक्षण जो है 18 मई 1974 को यहाँ पर भारत ने किया था। और बात करें अभी तक वर्तमान में विश्व में कितने देशों ने परमाणु परीक्षण किया है, तो आ, कुल आठ आठ देशों ने परमाणु परीक्षण किया, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि रॉलेट एक्ट में पारित किया गया था। रॉलेट एक्ट जो है कब पारित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ उन्नीस में। यानी रॉलेट एक्ट कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ उन्नीस में। अगला क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में राष्ट्रीय पंचायती दिवस जो है 24 अप्रैल को मनाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 24 अप्रैल को। देखिए, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि किस संविधान संशोधन के तहत 24 अप्रैल को यह उन्नीस सौ कब प्रभावित हुआ था? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन यहाँ से पूछता है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है चौबीस अप्रैल चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी हुआ था। तो ये पूछता है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब प्रभावी हुआ था? तो चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी हुआ था।
अगला क्वेश्चन है कि भारत सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी व्यवस्था भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई जिसे कहते हैं, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं, को आकर्षित करने के लिए नहीं है। तो देखिए, सबसे पहला पॉइंट है कि भारत सरकार ने एफडीआई प्रस्तावों के अनुमोदन अनुमोदन तंत्र को सरल बनाया है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पॉइंट है कि एफडीआई के प्रस्तावों को आवेदन प्राप्त करने के 10 दिनों के भीतर स्वीकृति दे दी जानी चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। और यहाँ पर जो थर्ड दिया है कि भारत सरकार ने घोषणा की उद्यमिता पाठ्यक्रम का प्रबंधन राज्य सरकार को दिया है, ये गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि भारत ने किस पंचवर्षीय योजना के दौरान मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकल्प चुना? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है भारत ने भारत ने दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकल्प चुना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग नेटवर्क, जिसे कहते हैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हाईवे नेटवर्क का हिस्सा नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हैदराबाद इसका हिस्सा नहीं है। बाकी मुंबई, कोलकाता और दिल्ली यहाँ पर इसके हिस्से हैं स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के। अगला क्वेश्चन है कि वे प्रसिद्ध भारतीय महिला वकील कौन हैं जिन्होंने भारतीय दंड संहिता आईपीसी यानी इंडियन पेनल कोड की धारा 377 के विरुद्ध कानूनी कानूनी लड़ाई का नेतृत्व किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Menaka Guruswamy और अरुंधति काटजू। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको जरूर पेन डाउन कर लीजिएगा। यानी वे प्रसिद्ध भारतीय महिला वकील कौन है जिन्होंने भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 377 के विरुद्ध जो है कानूनी लड़ाई का नेतृत्व किया? तो मेनका गुरुस्वामी और अरुंधति काटजू ने। अगला क्वेश्चन है कि वे अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग कौन सा है? तो भारत का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग है। देखिए यहाँ से तीन क्वेश्चन बनता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर पेन डाउन करिएगा। पहला पॉइंट है कि सबसे अधिक व्यस्त नहर कौन सी है? तो सबसे अधिक व्यस्त नहर जो है स्वेज नहर है। कौन सी है? स्वेज नहर। दूसरा पॉइंट बनता है, दूसरा पॉइंट बनता है कि सबसे व्यस्त नदी मार्ग कौन सा है? सबसे व्यस्त नदी मार्ग राइन नदी है। सबसे व्यस्त नदी मार्ग कौन सी है? राइन नदी है। और थर्ड पॉइंट बनता है जो कि बार बार पूछता है कि भारत का सबसे महत्वपूर्ण जलमार्ग कौन सा है? तो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक है, जो कि बहुत काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का एक घटक नहीं है? <clears throat> तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कागज इसका घटक नहीं है, जबकि A L U, C P U, memory ये सब इसके घटक हैं। तो बात आई ए एल यू की, तो ए एल यू का फुल फॉर्म क्या होता है? ए एल यू का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। बात करें सी पी यू को, सी पी यू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है, तो सी पी यू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। अगला क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध से प्रभावित देशों में बच्चों और माताओं को आपातकालीन भोजन और स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन सी एजेंसी बनाई गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, UNICEF agency बनाई गई थी। यानी द्वितीय विश्व युद्ध से प्रभावित देशों में बच्चों और माताओं को आपातकालीन भोजन और स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन सी एजेंसी बनाई गई थी? यूनिसेफ एजेंसी बनाई गई थी। तो यूनिसेफ के बारे में सबसे पहला पॉइंट देख लेते हैं कि यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या होता है। तो यूनिसेफ का फुल फॉर्म होता है the United Nations International Children Emergency Fund होता है। ठीक है, अब बात करें यूनिसेफ की बात आई है तो यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? तो यूनिसेफ की स्थापना 11 दिसंबर 1946 को यूनिसेफ की स्थापना हुई थी। यूनिस-, यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर है? यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। ठीक है, और इसी के साथ एक पॉइंट आता है यूनेस्को जुड़ा होता है, तो यूनेस्को के बारे में जान लेते हैं। जैसे यहाँ पर दिया यूनेस्को भी वाला पॉइंट, तो यूनेस्को क्या होता है? यूनेस्को का सबसे पहले फुल फॉर्म देख लेते हैं। तो यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation होता है। और इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना जो है 16 नवंबर 1945 को यूनेस्को की स्थापना हुई थी। अब बात करें डब्ल्यू एच ओ की बात आई है तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन होता है, जो कि कोविड में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर था। और इसकी स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ पैं-, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। अगला क्वेश्चन है एंड लास्ट क्वेश्चन है आज का, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Shaukat Ali और मोहम्मद अली के द्वारा। यानी खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? शौकत अली और मोहम्मद अली के द्वारा किया गया था। तो फ्रेंड्स यह रहा आज का क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स अपने लाइफ में जो भी आप अचीवमेंट करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स अपने लाइफ के अचीवमेंट के लिए आज से आप लग जाइए एक मोटिवेशनल कोर्स के साथ, क्योंकि फ्रेंड्स जैसे ही आप अपने पढ़ाई के लिए ज़्यादा तत्पर रहेंगे उतने ज़्यादा आप सफलता के करीब रहेंगे। तो फ्रेंड्स बस इसी के साथ अपने वीडियो को विराम देते हैं। बाकी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट और एक लाइक हमें नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेट करता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।